हेलो दोस्तों, मैं हूँ आपका अपना the book guy और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं रीवर्क बुक की Hindi summary. दोस्तों, कैसे शुरू करें कोई भी बिजनेस, इस बुक के माध्यम से आपको ये पता लगेगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं book summary rework बुक की। दोस्तों, आप जब भी कोई बिजनेस बुक पढ़ोगे तो ज़्यादातर बुक्स में आपको एक ही जैसी सलाह मिलेगी, जैसे एक बिजनेस प्लान लिखें, कंपटीशन की स्टडी करें, इन्वेस्टर खोजें और भी बहुत कुछ। अगर आप इसी तरह की कोई और दूसरी बुक खोज रहे हैं तो फिर रीवर्क आपके काम की नहीं है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप कोई एक ऐसी बुक पढ़ें जो आपको बिजनेस में सक्सेस होने का बेटर, फास्टर और ईजियर वे दिखाए, ये बताए कि प्लान्स बनाने, आउटसाइड इन्वेस्टर खोजने, कंपटीशन की स्टडी करने, वर्कहोलिक बनने, पेपर वर्क और मीटिंग में समय बर्बाद करने और ऑफिस मेंटेन करने की कोई ज़रूरत नहीं होती है, तो केवल और केवल रीवर्क ही एक ऐसी बुक है जो आपको इन सवालों के जवाब दे सकती है। रीवर्क बुक आपको वास्तव में बताती है कि असल में आपको इन सब के बारे में बात करना बंद कर देना चाहिए, बल्कि काम करना शुरू कर देना चाहिए। ये सिखाएगी कि आप मोर प्रोडक्टिव कैसे बने, कैसे अपने पैसे बर्बाद किए बगैर अपने काम को एक्सपोजर दें। इस बुक में आप इससे भी ज़्यादा काउंटर इनिशिएटिव आइडियाज़ यानी कि प्रतिवादात्मक विचार जानेंगे जो आपको इंस्पायर और प्रोवोक करेंगे। रिवर्क आसान भाषा और एक बेहतर दृष्टिकोण के साथ उन सभी के लिए एक सटीक टूल है जिन्होंने अपने दम पर कुछ करने का सपना देखा है। ये book hardcore entrepreneurs, small business owners, नौकरी के शिकार और आर्टिस्ट आदि के लिए बेहद वैल्यूएबल गाइडेंस से भरी हुई है। Rework change the way you work forever को पढ़ने से पहले ये जानते हैं कि इसे आपको क्यों पढ़ना चाहिए। तो जानते हैं वो चार मूलभूत बातें जो जेनसन फ्राइड और डेविड हेनमिर हैंसन हमें सिखाना चाहते हैं। काम में होने वाली गलतियों से डरे नहीं। कोई भी काम करना इसलिए बंद न करें या फिर शुरू करने में झिझके नहीं कि आपसे गलतियां होंगी, बल्कि आपके मस्तिष्क में जब ये विचार आए तो इसे इस तरह सोचें कि मिस्टेक आपको लर्निंग प्रोसेस का एक हिस्सा है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। हमारे पास ऐसे कई बहाने होते हैं जिनका यूज़ हम अपने कंफर्ट जोन से बाहर के कामों को करने के लिए करते हैं, जैसे हमारे पास पर्याप्त समय नहीं है। इस तरह के बहाने हम अक्सर फेलियर से बचने और अपने अहंकार को बचाने के लिए करते हैं। इस बात की आपको कई बार सलाह भी मिलती होगी कि फला इंसान ने ये काम किया था, देखो आज वो बर्बाद हो चुका है। इसी बारे में बुक हमें सिखाती है कि दूसरे लोगों ने जो किया है वो आपसे अलग सर्कमस्टांसेस और माहौल में किया या सीखा है, इसलिए उसका पालन करने की आपको कोई आवश्यकता नहीं है। उनकी सीखों को अपने नियम बनने की अनुमति न दें। उनके आधार पर यह तय न करें कि क्या काम करेगा और क्या नहीं करेगा, क्योंकि दूसरे लोगों की गलतियां आखिर दूसरे लोगों की गलतियां ही हैं।
आपका उनसे कोई लेना देना नहीं है। आप अपनी असफलताओं से ज़्यादा अपनी सफलताओं से सीखते हैं। सफलता से आप जानते हैं कि क्या काम करता है, इसलिए आप असफलताओं को बार बार दोहरा सकते हैं, लेकिन असफलताएँ आपको सिखाती है कि क्या काम नहीं करना है। किसी दूसरे की सफलता आपको यह नहीं बता सकती। इसलिए आपका यह समझना बेहद महत्वपूर्ण हो जाता है कि सक्सेस पाने के लिए फेलियर का आना ज़रूरी नहीं है। ये बुक आपको बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की बजाय अगले सबसे इंपॉर्टेंट काम पर फोकस करने के लिए सक्षम बनाती है। अपनी पूर्व इच्छा पर अडिग न रहकर उसमें समय समय पर बदलाव करें। दोस्तों, और अगर आप बड़े प्लान बनाते हैं, फिर उन पर अडिग रहते हैं, तो आपका भविष्य मुसीबत में पड़ सकता है। आप इन बड़े प्लान को प्लान्स न कहकर इन्हें स्ट्रेटेजिक गैस कह सकते हैं। ये वास्तविकता में यही होते हैं। मान लीजिए आपने स्ट्रेटेजिक प्लान बनाए ताकि आपको दिशा की स्पष्ट कल्पना रहे कि आपको किस ओर जाना है। आज आपने जो स्ट्रेटेजिक प्लान बनाया है वो फ्यूचर में रिलेवेंट होगा या नहीं, ये हम पूर्वानुमान नहीं कर सकते। समय समय पर इसमें बदलाव आवश्यक होते हैं ताकि आप फ्यूचर में आने वाली इन दिशाओं में आगे बढ़ना जारी रख सकें जो उस समय सबसे ज़्यादा परफेक्ट होगी। यहाँ आपको बहुत से ब्रांड्स के बारे में जानना जरूरी है जिन्होंने अपना बिजनेस शुरू तो किसी दूसरे काम से किया था, लेकिन आज वे उससे बिल्कुल अलग बिजनेस में हैं। वे अब दुनिया के सबसे बड़े ब्रांड बने हुए हैं। इनमें सबसे जाना पहचाना नाम अमेज़ॉन का है, जिन्होंने बुक बेचने से अपना बिजनेस शुरू किया, आज सब कुछ बेच रहे हैं। यूट्यूब डेटिंग साइट से शुरू होकर आज वीडियो शेयरिंग का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है। ओला आज राइड शेयरिंग बिजनेस से इलेक्ट्रिक स्कूटर के बिजनेस में है। नेटफ्लिक्स ने अपना कारोबार डीवीडी रेंट पर देने से शुरू किया था, लेकिन आज वो ऑफलाइन स्ट्रीम के सबसे बड़े बिजनेस में है। इसी तरह से इंस्टाग्राम अपने चेकिंग बिजनेस से एक सोशल मीडिया के बिजनेस में है। टाटा ने एक ट्रेडिंग फर्म से अपना कारोबार शुरू किया था, आज ये हर क्षेत्र में फैला है। स्टारबक्स ने कॉफ़ी बीन से शुरू होकर आज ड्रिंक बिजनेस में है। वहीं नोकिया एक पेपर मिल से शुरू होकर आज एक मोबाइल डिवाइसेस बेचने में है। इसलिए बुक इसे बेहतर तरीके से सिखाती है कि अक्सर योजनाएँ बहुत पहले बना ली जाती है, भविष्य में जब उन्हें लागू करने का समय आता है तो उनका तब कोई मतलब नहीं रह जाता, क्योंकि पास्ट में सोचा गया भविष्य बदल जाता है। यदि आप अपनी प्लानिंग को छोटे-छोटे भागों में बांट लेते हैं जिन्हें हम एक निश्चित टाइम में माप सकते हैं, जैसे वीकली प्लानिंग या फिर इसे डेली मॉनिटरिंग सिस्टम आदि के द्वारा तय कर सकते हैं, तो आपको किसी बड़ी चीज़ के अनुमान लगाने की तुलना में इसे सटीक होने की ज़्यादा संभावनाएं होंगी। अपने काम को लेकर वर्कहोलिक न बने।
मैं जब भी कहीं ये सुनता हूँ कि 24 में से 19 घंटे अपने काम को करते हुए बिताओ तो मुझे कंपकपी सी चढ़ने लगती है। उस समय मैं स्वयं को एनर्जेटिक न महसूस करके डरा हुआ सा महसूस करने लगता हूँ। फिर सोचने लगता हूँ कि अगर मुझे इतना ही काम करना है तो फिर वो सब कब और कैसे करूँगा जो बड़े लोग करते हैं, जैसे दुनिया की सैर, एकांत में बैठकर बांसुरी सीखना और बजाना, कोई पेंटिंग करना, योग, ध्यान और प्राणायाम करना, अपने स्वयं के बारे में जानने के लिए ढेर सारी नई पुस्तकें पढ़ना, नए नए दोस्त बनाना, नए नए क्षेत्र देखना, इसी तरह के वे सभी काम जो आप सोचते हैं। इस बारे में बुक सिखाती है कि आप वर्कहोलिक बनकर जितना हल करते हैं उससे कहीं ज़्यादा तो आप समस्याएँ पैदा कर देते हैं। वर्कहोलिक इंसान अपने इंटेलिजेंस की कमी को छुपाने के लिए फोर्स यानी कि बल का प्रयोग और ताकत ज़्यादा से करते हैं। वह ऐसा स्वयं अच्छा महसूस करने के लिए नहीं करते, न कि समस्याओं को सुलझाने के लिए करते हैं। यदि आप भी ये मानते हैं कि वर्कोहोलिक होना अच्छा गुण है, तो आप ये नहीं जानते होंगे कि आपकी समय असल में वास्तविक समस्याएँ क्या है। हाँ, ये लोग इतनी मेहनत कभी-कभी इसलिए भी करते हैं ताकि वो ये साबित कर सकें कि वास्तव में उनसे ज़्यादा डेडिकेशन और कोई नहीं दिखा सकता। दोस्तों, ऑथर लिखते हैं कि आवश्यकता पड़ने पर ही इतनी कड़ी मेहनत करें, न कि हर समय, वरना आप वन मैन आर्मी से ज़्यादा कुछ नहीं होंगे। आपके पास जो अभी है उस पर ध्यान दें। इसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपका विचार कितना शानदार और क्रांतिकारी है, यदि आप इसे अच्छे तरीके से एग्जीक्यूट करने में सक्षम नहीं हैं तो ये कुछ भी नहीं है। फ्राइड और हैंसन एक iconic film maker Stanley Kubrick का उदाहरण देते हुए कहते हैं कि उनके इंस्पायरिंग फिल्म मेकर को यह सलाह थी कि एक कैमरा और फिल्म लें, फिर फिल्म की शूटिंग कर दें। क्यूब्रिक स्टार्टिंग और क्रिएटिंग को महत्वपूर्ण जानते थे। उसी तरह एंटरप्रेन्योर को अपने प्रयासों में सफल होने के लिए ऐसा ही करने की आवश्यकता है। जब आपके प्रोडक्ट को लॉन्च करने की बात आती है तो आप एक समय सीमा तय करते हैं। यहाँ तक कि अगर आपके पास अपने प्रोडक्ट के पूरी तरह से तैयार होने के पहले जाने वाली सभी चीज़ों की प्रॉपर लिस्ट है, तो लॉन्च का सबसे अच्छा तरीका यही होगा कि आप इसे अभी लॉन्च कर दें। बाद में अपने उत्पाद में इम्प्रूवमेंट और उसका डुप्लीकेशन करते रहें। इस अप्रोच का सपोर्ट एरिक राइस भी करते हैं, जिन्होंने अपनी बुक द लीन स्टार्टअप में एमवीपी कॉन्सेप्ट के बारे में बताया। सेठ गॉडी ने भी अपनी शिपिंग अप्रोच के द्वारा इस कॉन्सेप्ट को अपनी बुक लिंच पिन में डिटेल से समझाया है। बिजनेस की शुरुआत में आने वाली बाधाएँ अच्छी होती है, क्योंकि तब आप उनसे बिजनेस क्रिएटिव होना सीखते हैं। तब आपके पास जो है उसी के दायरे में रहकर आप वो सब करते हैं। हमेशा आपके पास उपलब्ध संसाधनों के साथ अपनी मूल चीज़ों का सर्वश्रेष्ठ बनाने पर बहुत ध्यान होता है।
इसे समझने के लिए एक आर्किटेक्ट का एग्ज़ाम्पल लेते हैं। वो कभी भी बिल्डिंग पर काम करना शुरू नहीं करते, फर्श के टाइल्स की डिटेल्स की योजना नहीं बनाते। यदि आप भी इस बात पर फोकस करते हैं कि आप अभी क्या कर सकते हैं तो बड़ी पिक्चर के बजाय आप वो करना सीखेंगे जो आपके लिए काफ़ी अच्छा होगा, क्योंकि लंबी प्लानिंग करके आपके मनोबल को कम कर सकती है। बड़ी प्लानिंग के बजाय आप कुछ बेहद बेसिक चीज़ों से शुरू करें, ताकि हमेशा प्रगति करते रहें। अगर आपके सामने कोई भी बड़ी समस्या है तो पूरी समस्या को सॉल्व करने का प्रयास न करें, बल्कि सबसे पहले तो इसके मूल में जाएँ, पता लगाएँ कि आखिर इसकी जड़ कहाँ है, फिर ये जानें कि इनकी कौन सी ऐसी चीज़ है जिस पर आप काम कर सकते हैं। जैसे कि जब भी आपके सामने किसी पार्टी को अरेंज करने का मौका आया होगा, तब शायद आपने ही ये विचार किया होगा कि आपको ही यहाँ पर खाने वाली सभी डिशेस पकानी पड़ेगी। आप जैसे किसी पार्टी का अरेंजमेंट करने के लिए मैनेजमेंट करते हैं, ठीक वैसे ही किसी समस्या को डील करने के लिए आप हर काम नहीं कर सकते, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण काम को अवश्य चुन सकते हैं, उसे बेहतर तरीके से कर भी सकते हैं। उन कामों को प्रेफरेंस दें जिन्हें आप करना चाहते हैं। जटिल समाधान की तुलना में सरल समाधान बेहतर हैं। इसी तरह एक क्विक सॉल्यूशन एक कंप्लीट समाधान से बेहतर है। परफेक्शनिज्म के बजाय पर्याप्त अच्छाई का लक्ष्य रखें। अपने बिजनेस की बुलंदियों पर ले जाने के लिए हमेशा तैयार रहें। आपने बिजनेस का मूल उन हैबिट्स पर बेस्ट होना चाहिए जिन्हें लोग आज बदलना चाहते हैं। आप उन बिल्कुल भी चीज़ों पर ध्यान नहीं दे पाएंगे जिन हैबिट को लोग पाँच से दस साल बाद बदलना चाहेंगे। अपनी टू डू लिस्ट को छोटा रखें। आपको तो आज पर ही ध्यान देना पड़ेगा। ये बुक सिखाती है कि आज के सिलेक्शन के द्वारा आज के रिजल्ट पर फोकस्ड कैसे रहा जाए। आपकी टू डू लिस्ट जितनी ज़्यादा लंबी होगी, उसमें उतने ही ज़्यादा अधूरे आइटम्स होंगे, तो आपको बेहद ख़राब दिखेंगे। दूसरी ओर छोटी टू डू लिस्ट हमेशा आपकी प्रोडक्टिविटी और मोटिवेशन पर अमेजिंग इम्पैक्ट डाल सकती है। इसीलिए फ्राइड और हैंसन का आपको सुझाव है कि आप अपने टू डू लिस्ट को छोटी रखें। इसका प्रभाव ये होगा कि जब भी आप छोटी तस्वीर को देखोगे तो आप ज़्यादा प्रोग्रेस करते हैं। यह उस बिग पिक्चर को घूरने से भयभीत और डीमोटिवेट करने से कहीं ज़्यादा बेहतर होगा। यह एंटरप्रेन्योर्स के लिए पढ़ी जाने वाली बुक्स में से एक है। बिना समय बर्बाद किए इसे पढ़ना शुरू कर देना चाहिए, क्योंकि यह बुक आपको अपने दम पर बिजनेस करने के लिए अति महत्वपूर्ण आत्मविश्वास को बढ़ा देगी। इसमें कुछ भी बिजनेस एडवाइस डरावनी हो सकती है, लेकिन स्टार्टअप ज्ञान और प्रेरणा की खुराक प्राप्त करने के लिए ये एक बेहतरीन बुक है। सभी एंटरप्रेन्योर्स जो आज मोस्ट इंपॉर्टेंट डिसीजन लेने में सक्षम नहीं हुए हैं, सिर्फ अपने डाउट की वजह से अटके हुए हैं।
उनके लिए इस बुक में वैल्यूएबल बिजनेस लेसन्स हैं। यदि आप अभी कोई बिजनेस शुरू करने जा रहे हैं या फिर अपने आप को किसी ऐसी नौकरी में फंसा हुआ महसूस कर रहे हैं जिससे आप नफरत करते हैं या फिर ज़्यादा प्रोडक्टिव बनाना चाहते हैं, तो रीवर्क बुक आपके लिए एक बेहतरीन गाइड है। इसमें लेखक आपके काम करने का एक एफिशिएंट, प्रोडक्टिव और स्ट्रेट फॉरवर्ड तरीका बताते हैं। यह आपको उससे उभरने में सहायता करती है जो आपको आज तक पीछे रुके हुए हैं। यह सिखाएगी कि एक आइडिया से एग्जीक्यूशन ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है, ये भी कि आपको कंपटीशन को कैसे अवॉइड करना चाहिए। तो दोस्तों, ये थी book summary rework बुक की। आपको ये book summary कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही अगर आप इस बुक को खरीद कर पढ़ना चाहते हैं तो उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई book summary के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।